दोस्तो स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल खबर ब्लेर में जो लाता है देश और दुनिया की सारी खबर घर बैठे आप तक दोस्तो आज की वीडियो में हम दुनिया के एक इंडस्टिंग फैक्ट लेकर आएंगे आपके लिए दोस्तो ये वाला फैक्ट आपको जरूर थोड़ा सा इमोशनल कर देगा लेकिन ये फैक्ट हम आपके लिए बहुत ही मुश्य से ढूंड के लाएं हैं दोस्तो आपको तो पता ही होगा कि आज कल कितने ही बिमारिया हो गई है और लोग बिमारियों से लड़ने के लिए बहुत सी चीज़े भी कर रहे हैं कोई योगा करता है तो कोई meditation करता है तो कोई जिम का सहरा लेता है और सही बात भी है बिमारियों से लड़ने के लिए कोई एक activity इंसान को करना ही चाहिए और अपनी बूरी body को fit रखना ही बहुत आज कल की जरूरी है क्योंकि एक fit इंसान बहुत सी बीमारियों से लड़ सकता है और उसकी immunity system normal इंसान के immunity system से ज़ादा strong होगी लेकिन आजकल की बीमारिया उमर देख के नहीं आती पहले होता था कि इंसान उमर हो गई है तो इंसान बीमार हो जाएगा लेकिन आजकल की बीमारी इंसान की उमर देख के नहीं आती आजकल के fact इसी से related है आजका fact नौर जर्मरी में रहने वाले एक 6 साल का बच्चा कैंसर से लड़ाई लड़ रहा था उसने अपनी आखरी इच्छा अपने घर वालों को ये बताए कि और उनके पोस्ट डालते ही पूरे ही शोशल मीडिया पे उनका ये पोस्ट वाइरल हो गया और उनको लग रहा था कि जादा से जादा तीफ या 40 वाइकर आएंगे लेकिन आप सोचे कि कितने आए होंगे हम आपको बताते हैं उस बच्चे की आखरी इच्छा पूरी करने के लिए पूरे जर्मनी से 20,000 बाइकर्स आए सही सुना आपने 20,000 बाइकर्स अपने अपने स्पोर्स बाइक के साथ वहां पहुंचे और बच्चे को कैंजल से लड़ने के लिए और ज्यादा ही उन्होंने उसका कॉन्फिन लेवल हाई कर दिया और वो भी जर्मनी के हर एक कोने से आए ऐसा कोई भी कोना नहीं था जहां से कोई अपनी बाइक के साथ वहां नहीं पहुंचा तो दोस्तो सोचिए कि आज कल के टाइम में सोशल मीडिया में कितनी जादा ताकत है अगर इसका हम सही इस्तमाल करें तो इसके बहुत सारे बेनिफिट्स भी हैं सच में इस दुनिया में आज भी बहुत सी इंसानिये जिन्दा है दोस्तो ऐसे ही कुछ emotional और knowledgeable वाले facts हम आपके लिए लाएंगे अपने इसी चैनल पर जिससे कि आपकी knowledge भी बढ़ेगी और आपको interest भी रहेगा हमारी चैनल को की वीडियो देखने के लिए अगर अगर आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को like और चैनल को subscribe जरूर कर दे और अगली वीडियो की notification के लिए bell icon को भी जरूर प्रेस कर दे